हेलो फ्रेंड्स, मैं Monika Mittal आज आपको फिजिक्स प्लस क्लास में मैं पढ़ाने वाली हूँ थर्मोडायनेमिक्स का topic Carnot heat engine and Carnot cycle. तो फ्रेंड्स, आज के लेक्चर में आपको इन सब क्वेश्चंस के आंसर मिलने वाले हैं। Is Carnot cycle perfectly reversible? Why Carnot engine not possible? देखिए, Carnot cycle perfectly reversible है कि नहीं, why Carnot engine not possible, why Carnot engine efficiency is maximum, what is the working substance in Carnot engine and what is the principle of Carnot engine. ठीक है, तो आप स्टार्ट करेंगे पहले कार्नोट हीट इंजन और कार्नोट साइकिल से। तो पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि हीट इंजन क्या होता है, उसके बाद हम कार्नोट हीट इंजन पर जाएंगे। तो हीट इंजन फ्रेंड्स क्या होता है कि अगर एक ऐसी मशीन है जो हीट एनर्जी को मैकेनिकल वर्क में चेंज कर दे तो उसे हम हीट इंजन कहते हैं। हीट इंजन के तीन मेन पार्ट होते हैं। एक होता है सोर्स, ओके, जो हाई टेम्परेचर पे रहता है और जिससे हीट लेता है वर्किंग सब्सटेंस वर्क करने के लिए। एक होता है आपका वर्किंग सब्सटेंस, ये कुछ भी हो सकता है, स्टीम भी हो सकता है और गैस भी हो सकता है। और एक पार्ट होता है सिंक। सिंक क्या होता है, जहाँ पे बची हुई एनर्जी को वर्किंग सब्सटेंस रिलीज कर देता है और फाइनली फिर से ओरिजिनल स्टेट में आ जाता है। तो इस तरह के प्रोसेस में साइक्लिक प्रोसेस होता है हीट इंजन में। तो देखिए क्या कहता है, ये सोर्स से Q one amount of heat लेता है वर्किंग सब्सटेंस और फिर वर्क करता है और मैकेनिकल वर्क में चेंज कर देता है। डब्ल्यू मैकेनिकल वर्क चेंज हो रहा है। इस वर्क को हम यूज़ कर सकते हैं किसी भी इंजन के थ्रू, जैसे गाड़ी चल रही है उसमें यूज़ कर रहे हैं या हमारा कुछ भी चीज़ घूम रही है, मैकेनिकल वर्क में यूज़ कर सकते हैं। और बाकी कुछ वर्क को तो इसने मैकेनिकल में चे-, चेंज कर दिया और कुछ वर्क को बाहर छोड़, कुछ हीट को छोड़ दिया। ठीक है, Q1 लिया, W में चेंज किया Q1 में से और Q2 को छोड़ दिया, क्योंकि लॉ ये कहता है कि all heat cannot be convert, converted into work. Okay friends, तो Q1 amount of heat ली, Q1 का टोटल का टोटल वर्क नहीं, अ, कन्वर्ट होगा, Q2 amount heat liberate होगी। देखिए Q2 क्यों लिबरेट होती है, क्योंकि जो आपकी मशीन होती है उसमें किसी भी तरह का फ्रिक्शन होता है, विस्कोसिटी है या किसी भी तरह के ऐसे फैक्टर हैं जो हीट का लॉस कर रहे होते हैं, इसीलिए आपकी जो मशीन है वो भी आपको गर्म दिखाई देती है, क्योंकि जितनी Q2 हीट है वो सिंक में जा रही है और सिंक हीट इंजन के लिए पूरा एटमॉस्फेयर होता है, तो बाहर छोड़ती रहती है, तो आपका जितना भी हीट इंजन है वो गर्म हो जाता है, तो वो Q2 amount of heat हो रही होती है और ये सिंक आपका एटमॉस्फेयर होता है।
देखिए एटमॉस्फेयर ही क्यों है, क्योंकि सिंक को का कुछ टेम्परेचर मान लिया टी टू है और ये टी वन है। इस टी टू टेम्परेचर को अगर एटमॉस्फेयर के टेम्परेचर से कम टेम्परेचर पे रखेंगे तो हीट का लॉ क्या कहता है, हीट हमेशा हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ फ्लो करना शुरू कर देती है। तो अगर हम T two less than atmosphere temperature रखेंगे तो एक हीट अंदर की तरफ जानी शुरू हो जाएगी, तो बहुत देर तक ये सिंक टी टू टेम्परेचर पे नहीं रह पाएगा। तो इसीलिए हम एटमॉस्फेयर को ही सिंक मान लेते हैं और जितनी बची हुई हीट है वो एटमॉस्फेयर के अंदर चली जाती है। अब ये टी वन है, टी वन को भी कांस्टेंट टेम्परेचर पे रखना होगा, ठीक है। तो इसे रखने के लिए क्या हमें लगातार फ्यूल को बर्न करना होगा। ये फ्यूल कुछ भी हो सकता है, मिक्सिंग ऑफ गैसेस जिससे कंबशन के थ्रू हीट जनरेट हो, या किसी भी तरह का आप डीजल पेट्रोल कुछ भी बर्न कर रहे हैं और उसके बाद वर्किंग सब्सटेंस से मैकेनिकल वर्क मिल रहा है और बाकी बची हुई हीट एटमॉस्फेयर में जा रही है। ओके, जब भी जितनी मशीन होती है वो गर्म दिखाई देती हैं। तो फ्रेंड्स हमेशा हीट इंजन दो टेम्परेचर लिमिट के बीच में वर्क करता है, एक टेम्परेचर हाई होता है और दूसरा लो होता है। तो इस प्रिंसिपल को अगर देखा जाए तो वर्क जो आपको मिला वो मिला Q one minus Q two. और अगर हम हीट इंजन की एफिशिएंसी देखें वो हो जाएगी जितना आपको वर्क मिला अपॉन जितनी आपने हीट उस सिस्टम के अंदर डाली थी, तो ये हो जाएगा one minus Q two upon Q one. Okay, तो एफिशिएंसी को स्टूडेंट इंक्रीज कैसे कर सकते हैं, क्यू टू को ज़ीरो कर दें, क्यू टू अगर ज़ीरो हो जाए तो एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी one, that means hundred percent efficiency. लेकिन क्यू टू जी ये दोनों क्यू टू को ज़ीरो नहीं कर सकते हैं क्योंकि क्यू टू सिंक के अंदर एटमॉस्फेयर में जाएगी ही जाएगी, परफेक्टली कंडक्टिंग मतलब परफेक्ट कंडक्टिंग आपका जो सिस्टम है या किसी भी तरह का फ्रिक्शनलेस पिस्टन ऐसे आप जनरेट नहीं कर सकते हैं। तो हमेशा और साथ में हीट, टोटल हीट को आप वर्क में भी कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। इस कंडीशन में क्यू टू कभी भी ज़ीरो नहीं होता है, इसीलिए एफिशिएंसी हमेशा लेस देन वन ही रहती है। ओके, आइडियल कंडीशन में ये होता है। अब कार्नोट ने दो प्रिंसिपल लिए। कार्नोट, सैडी कार्नोट जो हैं उन्होंने कहा कि अगर दो टेम्परेचर लिमिट के बीच में अगर हम रिवर्सिबल इंजन को रखें तो उसकी जो एफिशिएंसी होगी वो हंड्रेड परसेंट होगी, या फिर अगर उन दोनों के बीच में एक रिवर्स टेम्परेचर लिमिट के बीच में एक रिवर्सिबल और एक इरिवर्सिबल इंजन रखें तो रिवर्सिबल की एफिशिएंसी मैक्सिमम होती है। तो सैडी कार्नोट ने एक साइकिल दी, कार्नोट साइकिल, जिसके थ्रू कार्नोट इंजन को उन्होंने डिज़ाइन किया, हीट इंजन को, जिसकी एफिशिएंसी हंड्रेड परसेंट हो। ओके, तो अभी हम उसको समझेंगे कि कार्नोट साइकिल क्या थी और कैसे कार्नोट हीट इंजन बना।
देखिए स्टूडेंट, रिवर्सिबल प्रोसेस होना चाहिए, क्योंकि रिवर्सिबल प्रोसेस में बोला कि सबसे ज़्यादा एफिशिएंसी होती है, एफिशिएंसी मैक्सिमम होती है। ओके, तो हमने रिवर्सिबल प्रोसेस को क्या पढ़ा था पीवी डायग्राम में, अगर आपको याद हो पहला लेक्चर, कि अगर कोई सब्सटेंस, कोई वर्किंग सब्सटेंस है या हमारा सिस्टम है, वो इनिशियल कंडीशन में पी वी टी में है, ओके, तो अगर इसको हम आइसोथर्मल प्रोसेस से और क्वेसिस्टेटिक प्रोसेस से स्लोली स्लोली पॉइंट चेंज करके एक फाइनल स्टेट तक लेके जाते हैं, ओके, तो उसके बाद यहाँ पे आने के बाद उसके स्टेट चेंज हो गई है, ठीक है, उसके बाद हम इसको वापस लेके आते हैं और इनिशियल स्टेट पे ले आते हैं। तो इस तरह के प्रोसेस को पीवी डायग्राम में रिवर्सिबल प्रोसेस कहते हैं। इसमें हमने वही पार्ट रिट्रेस करे हैं जो हमने फॉरवर्ड डायरेक्शन में लिया था। अब देखिए इस कंडीशन में तो W is equal to zero हो जाएगा, यानी कि कार्नोट, कार्नोट ने बोला कि इस तरीके से तो नहीं कर सकते, हीट इंजन के लिए तो दो टेम्परेचर होने चाहिए, एक सोर्स का और एक सिंक का। तो टेम्परेचर चेंज कैसे होगा? अगर हम इस साइकिल में दो एडियाबैटिक और जोड़ दें, जैसे देखिए एडियाबैटिक से कूलिंग हो जाएगी, आपका ये एडियाबैटिक प्रोसेस है, यहाँ कूलिंग हो गया, ये मान लिया टी पे है, इसे टी वन मान लिया, और ये वाला जो जाएगा P three V three state तो चेंज होगी और टी थ्री टेम्परेचर, और ये लोअर टेम्परेचर हो जाएगा क्योंकि आपने एक्सपेंड किया है। अब क्या करेंगे हम, इसको वापस हमें यहीं पहुंचना है, ठीक है, तभी तो ये रिवर्सिबल प्रोसेस होगा और साथ में साइक्लिक प्रोसेस भी हो जाएगा। तो रिवर्सिबल साइक्लिक प्रोसेस ही कार्नोट का साइकिल था, ठीक है। तो अब क्या किया उसने, वापस पहुंचने के लिए आइसोथर्मल कंप्रेशन किया। कंप्रेशन करने के बाद यहाँ पे आ गया पी फोर वी फोर और टी थ्री, ये आइसोथर्मल है। देन उसने एडियाबैटिक कंप्रेशन किया, तो यहाँ पे वापस इनिशियल स्टेट में आ गया। इस पूरे कार्नोट साइकिल में ये ध्यान रखा गया है कि सिस्टम हर जगह मैकेनिकल, केमिकल और थर्मल इक्विलिब्रियम में, यानी थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में है, यानी कि पूरे प्रोसेस को क्वेसिस्टेटिक प्रोसेस से किया गया है और किसी भी तरह की हीट ना तो एटमॉस्फेयर में गई है, सराउंडिंग में गई है और ना सराउंडिंग से अंदर आई है, ठीक है। तो जितनी भी है वो इसी के अंदर है, तो इसीलिए वापस इनिशियल स्टेट में आ गया है। तो इस तरह की साइकिल को रिवर्सिबल साइक्लिक प्रोसेस बोलते हैं। साइक्लिक क्योंकि इसमें पूरा साइकिल हुआ है, एक लूप बन गया है। केवल रिवर्सिबल प्रोसेस में लूप नहीं होता है। इसे हमने क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ट्रेस किया है, इसीलिए एक वर्क डन मिलेगा जो जिसका एरिया जो इसके पीवी डायग्राम में जो लूप बना है इसके एरिया के इक्वल होगा। ठीक है, इसको हम नेक्स्ट, अ, लेक्चर में देखेंगे कि एरिया इसके इक्वल है और वर्क डन भी कैलकुलेट करेंगे। फर्स्टली आपको यही समझना है कि किस तरीके से दो एडियाबैटिक को ऐड करके कार्नोट ने अपनी साइकिल को रिवर्सिबल, अ, साइक्लिक प्रोसेस बनाया। ओके, अब देखिए हमारे क्वेश्चंस हैं, is Carnot cycle perfectly reversible? Yes, Carnot cycle तो परफेक्टली रिवर्सिबल है। ये अलग बात है कि परफेक्ट रिवर्सिबल प्रोसेस पॉसिबल नहीं है, लेकिन कार्नोट ने अपनी साइकिल को रिवर्सिबल बनाया है। Second, why Carnot engine not possible? Carnot engine इसलिए पॉसिबल नहीं है, कार्नोट इंजन हम नेक्स्ट, अ, लेक्चर में पढ़ने वाले हैं, तो कार्नोट इंजन इसीलिए पॉसिबल नहीं है कि कार्नोट ने जो जो कंडीशन ली थी कार्नोट इंजन बनाने के लिए, यानी बिल्कुल परफेक्ट कंटेनर लिया था आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए, एक बिल्कुल लार्ज हीट कैपेसिटी वाला सोर्स लिया था और लार्ज हीट कैपेसिटी वाला सिंक लिया था, और जो स्टैंड लिया था वो भी परफेक्टली इंसुलेटेड था और वर्किंग सब्सटेंस था आपका आइडियल गैस था। ये सब कंडीशन फुलफिल नहीं हो सकती हैं आइडियली रियल, अ, रियल लाइफ में, तो इसीलिए कार्नोट इंजन पॉसिबल नहीं होता है। ठीक है, why Carnot engine efficiency is maximum? Carnot engine की एफिशिएंसी इसलिए मैक्सिमम थी कि efficiency of Carnot engine is equal to one minus Q two upon Q one है, और नेक्स्ट लेक्चर में हम ये बताएंगे ये T two upon T one के इक्वल हो जाएगा, जिसमें T two is less than T one है। ओके, तो कार्नोट ने टी टू जीरो केल्विन का सिंक लिया था और टी वन को हाईएस्ट टेम्परेचर दिया था। ओके, क्योंकि कार्नोट साइकिल की एफिशिएंसी इंक्रीज की जा सकती है कि आप जितनी ज़्यादा वैल्यू ऑफ टी वन लें या फिर टी टू को जितना कम लें, तो ये तो पॉसिबल ठीक है, आपने एक लिमिट तक हाई टेम्परेचर पे रख सकते हैं, लेकिन टी टू को अगर ज़ीरो केल्विन कर दे तो आपको मैक्सिमम वर्क मिल सकता है, लेकिन ज़ीरो केल्विन टेम्परेचर को ऑब्टेन करना बड़ा मुश्किल है और उसमें कंटिन्यूसली उसको रखना, हीट इंजन के को, अ, सराउंडिंग देना जीरो केल्विन टेम्परेचर की, क्योंकि मैंने आपको अभी बताया हीट इंजन में जो, अ, बची हुई हीट है वो बाहर सराउंडिंग में ही जाती है, तो सराउंडिंग को जीरो केल्विन पे मेंटेन करना इतना पॉसिबल नहीं है। इसीलिए कार्नोट इंजन की एफिशिएंसी तो मैक्सिमम है, कितनी है? वन हंड्रेड परसेंट। ओके, उन्होंने ये कंडीशन ली थी, लेकिन मैं आपको बता दिया कि रियल लाइफ में ऐसा पॉसिबल नहीं है। फिर है question fourth, what is the working substance in Carnot engine. तो ये हुआ ideal gas. Okay, what is the principle of Carnot engine. तो मैंने आपको ये भी बताया था कार्नोट का, अ, जो इंजन है वो दो प्रिंसिपल पे वर्क करता है। सबसे पहला कि अगर दो टेम्परेचर लिमिट ली है, एक हाई है और एक लो है, तो अगर हम उसमें रिवर्सिबल प्रोसेस रखें, कोई भी रिवर्सिबल प्रोसेस है दोनों टेम्परेचर लिमिट में, ये देखिए आप इसको ऐसे समझ लीजिए, ये दो हीट इंजन है। ओके, ये आपका सोर्स है, मैं इसको ऐसे ही बता देती हूँ, T one, T one, T two, T two, और वर्किंग सब्सटेंस कुछ भी है। लेकिन अगर ये दोनों रिवर्सिबल हीट इंजन है तो इन दोनों की एफिशिएंसी, अगर ये दोनों सेम टेम्परेचर लिमिट में काम कर रहे हैं तो इसकी एफिशिएंसी मांग लिया सिग्मा वन है और इसकी टू है, तो इस sigma one is equal to इसकी, यानी कि फर्स्ट प्रिंसिपल क्या कहता है, सेम टेम्परेचर लिमिट में अगर दो रिवर्सिबल प्रोसेस हैं तो उन दोनों की एफिशिएंसी इक्वल होगी और मैक्सिमम होगी। सेकेंड केस में अगर दो सेम टेम्परेचर के लिमिट में एक रिवर्सिबल और एक इरिवर्सिबल हीट इंजन वर्क कर रहा है तो हमेशा रिवर्सिबल की efficiency will be greater than irreversible, irreversible की एफिशिएंसी। तो इन दोनों, तो कार्नोट, अ, इंजन इस प्रिंसिपल के ऊपर, इन दो स्टेटमेंट के ऊपर प्रूव किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, दोनों प्रिंसिपल आपको क्लियर हैं। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको कार्नोट इंजन और उसकी एफिशिएंसी के लिए पूरा मैथमेटिकल फॉर्मेशन देने वाली हूँ, तो आप उसको अच्छे से ध्यान से दी-, देखिएगा। और आ-, आप लोग पहले भी मेरे लेक्चर जितने हैं उससे थर्मोडायनेमिक्स को क्लियर कर लीजिए। और मैंने पहले भी बताया था, मैंने numerical के लिए, जैम के क्वेश्चंस के लिए अलग से प्लेलिस्ट बनाई हुई है, तो आप उसमें सब तरह के थ-, थर्मोडायनेमिक प्रोसेस के numerical कर सकते हैं उसमें। और उसमें बीच-बीच में जैम के जो क्वेश्चंस आए हुए हैं उनको भी अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है और कुछ ट्रिक्स बताई गई हैं जिस तरीके से आप जैम के पेपर को क्लियर कर सकें। तो आप इसको करेंगे। Thank you.